Hi guys, welcome back to my channel. इस video में आपका बहुत ज़्यादा स्वागत है। अपने आईपैड के लिए मैंने एक केस मंगवाया है, मैं उसका रिव्यू करूंगा। ये है ओके ओआके या किसी भी तरह से आप इस ब्रांड को या कंपनी को प्रोनाउंस करो, it just depends upon you. Okay shock proof folio smart trifold back case cover iPad के लिए मेरे पास है iPad Mini 5। मैंने ऑलरेडी दो साल पहले ये कवर मंगवाया था और मेरे को इसकी ड्यूरेबिलिटी, इसकी जो प्रोटेक्शन है या फिर सारी ओवरऑल ये मेरे को केस बहुत पसंद आया था। सो मैंने एक नया ऑर्डर कर लिया है एक बार फिर से। दो साल पुराना ये केस है। दो साल में आप देख सकते हो कि किस तरीके का ये आपको यूजेज में आने वाला है। यहाँ पर बढ़िया चीज़ क्या है कि इस केस में पेंसिल होल्डर भी है और इस केस में दोस्तों आपको जो है ना ऑटोमेटिकली स्क्रीन वेकअप और स्क्रीन लॉक का फीचर देखने को मिलता है। यहाँ पर आप देख सकते हो जैसे ही मैं अपने आईपैड के केस को ओपन करता हूँ तो स्क्रीन आपको वेक देखने को मिलती है। जैसे ही मैं इसको फोल्ड कर दूँगा मेरी जो आईपैड है ना वो लॉक हो जाएगी। अभी आप देख सकते हो आईपैड जो है ऑफ हो गया और अब जो है रेज़ हो गया है। इसी के साथ साथ दोस्तों आपको इस केस की बटन की कटआउट बहुत बढ़िया देखने को मिलती है और क्लिकी फील आती है बटन्स के साथ। जहाँ जहाँ आईपैड की कटआउट है उसी उसी जगह पर कवर के भी कटआउट्स दिए गए हैं। बस ये केस मैंने इसीलिए मंगवाया, यहाँ पर जो है ना थोड़े से दो साल के बाद में ये थोड़े से ये जो पार्टिकल्स हैं रिमूव हो रहे हैं, निकल रहे हैं। जस्ट यही मेरा कह सकते हो पर्पस है। बाय the way अगर मैं इस केस को यूज़ करना चाहूँ तो अभी मैं इसको बहुत लंबा यूज़ कर सकता हूँ। So it just depends upon you कि आपके पास पैसे ज़्यादा हैं तो आप नया मंगवा सकते हो। सो यहाँ पर मैं इस केस का अनबॉक्सिंग करूँगा। सो ये है पुराने वाला और ये है नया। इस केस की जो प्राइसिंग है ना वो लिटरली सात सौ के आसपास है। जी देख सकते हो यहाँ पर सात सौ iPad mini five lavender colour. So मैंने सेम कलर मंगवाया है, इसमें काफ़ी सारे कलर्स सॉरी अवेलेबल हैं। सो मैं करता हूँ इसको अनबॉक्स। ओके, सो यहाँ पर आप देख सकते हो बिल्कुल brand new for iPad mini five ये केस आ चुका है। इसको मैं अब आ, अपने आईपैड को वेयर करवाता हूँ। सो जल्दी से मैं अनरैप कर लूँ इसको। सो गाइस जैसे कि आप देख सकते हो बिल्कुल क्लीन फिनिश आई है। दो साल में इसके कलर में क्या चेंजेस आए हैं वो आप चेकआउट कर सकते हो। पहले ये ब्रांड न्यू है, अब थोड़ा सा मैला टाइप हो चुका है यहाँ पर। वैसे मैंने इसको धोया भी है और पानी से इसको कुछ खास प्रॉब्लम होती नहीं, साबुन वगैरह से भी, लेकिन ये ब्रांड न्यू है और ये चेंजेस आए हैं इसमें दो साल के बाद में। अभी आप देख सकते हो यहाँ पर जो केस में पहले ब्रांडिंग आती थी लेकिन अब ब्रांडिंग नहीं है। यहाँ पर आप देख सकते हो ओके या ओके की ब्रांडिंग पहले आ रही है, अब ब्रांडिंग नहीं है। और बाय the way बाकी सारा case A to Z same है और अंदर से अंदर ब्रांडिंग आ रही है, पहले अंदर नहीं थी और अब जो है अंदर आ गई है। अभी आप चेकआउट कर सकते हो यहाँ पर अंदर ब्रांडिंग नहीं है लेकिन अब जो है अंदर ब्रांडिंग आ चुकी है। सो यही डिफरेंसेस आए हैं और बाकी सारा का सारा केस जो है अंदर से टोटली सेम है। सो जल्दी से मैं करता हूँ आईपैड को इस केस से रिमूव और यहाँ पर गाइज आप चेकआउट कर सकते हो Just hold on, there you go. और अब मैं केस को वेयर करता हूँ और फिटिंग काफ़ी स्टेबल है और काफ़ी स्टर्डी सी फिटिंग है। लूज़ पहले से, ये पहले से थोड़ा लूज़ हो गया है, लेकिन ऐसा लूज़ नहीं कि आईपैड निकल जाए। आईपैड के लिए टाइट ही है, लेकिन ये जो केस है ना, ये नया काफ़ी टाइट है। सो अभी पेंसिल होल्डर भी मैं यहाँ पर लगा देता हूँ। और दोस्तों ये आप देख सकते हो ब्रांड न्यू जो केस है वो मेरा रेडी हो चुका है और बहुत मक्खन फील आ रही है इस केस के ऊपर। और ये केस थोड़ा रबरी काइंड ऑफ नहीं रहा और ये बहुत प्लेन वाली फील आ रही है। सो ये आप देख सकते हो iPad mini 5। अगर आपको किसी और आईपैड के लिए केस मंगवाना है तो आप दोस्तों इसी ब्रांड की तरफ जाना, मैं आपको यही रिकमेंड करूँगा। जो मैंने ऑर्डर किया है मेरे को सेम टू सेम वही चीज़ मिली है, ऐसा नहीं है कि ऑर्डर कुछ किया और मिला कुछ। So this was the video for okay case. So thumbs up to this company कि आपने काफ़ी शानदार केस बनाया। इस केस की एक बढ़िया चीज़ क्या है कि आप इसको एज अ स्टैंड यूज़ कर सकते हो। सो, कैसे, जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पर आपको इस तरीके से इसके ट्राई फोल्ड करके इस केस को यहाँ पर एज अ स्टैंड यूज़ कर सकते हो अगर आपको मूवीज़ वगैरह देखनी है। यहाँ पर ये मेरा थोड़ा स्लिपरी है तो ये स्लिप कर रहा है। बाय द वे आपको बेटर पता है कि आपको इसको कैसे होल्ड करवाना है। ओके, सो यहाँ पर आप चेकआउट कर सकते हो, इस तरीके से आप इसको एज अ स्टैंड यूज़ कर सकते हो। सो, मेरे को ये काफ़ी केस पसंद आया, सो मैंने एक और ऑर्डर किया है। आपको पसंद आए तो ज़रूर ऑर्डर करना, लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स मिल जाएंगे बाय करने के। आई होप गाइस आपको वीडियो पसंद आई होगी। Thanks for watching, thank you so much.